निस्षित रूप से आज का ये जीत कई मद्दाता हमारे जार्खन के लोगों के लिए उत्सा का दिन तो है ही लेकिन मेरे लिए आज का दिन एक संकल्प लेने का है इस राज की जनता का यहां के लोगों के अखंचाओं को पूरा करने का संकल्प लेने का दिन है और आज का ये जनादेश मुझे लगता है आदर्निय दिस्वम गुरु सीबु स्वरेंजी के परिश्रम और समर्पन का ये परिणाम है जिस उद्देश के लिए ये राज लिया गया था आज उन उद्देशों को पूरा करने का वक्त आ गया है निस्षित रूप से आज हम इस राज में महागडबंदन के तहट चुनाओ लड़े जिसमें हमारे साथ सामिल कांग्रेस के लोग आरजेडी के लोग और जैमें हमने मिल कर लड़ा मैं इसके लिए भी आदर्निय गुरू जी को आदर्निय लालू जी को आदर्निय सोनिया जी को आदर्निय राहूल जी को आदर्निय प्रियंका जी को कॉंग्रेस के सभी जो राज पे नजर लगाए हुए थे जो परभारी के रूप में थे कारिकरता के रूप में थे सभी दलों के लोगों को भी मैं बहुद बहुद अभार देना चाहूंगा जिनोंने मेरे उपर अपना विश्वा जताया और आज राज की जनता ने इस राज को एक अस्पस्ट भहुमत दिया है साथियों बिगत लगबग 40 दिनों से आप सभी मिडिया के बंदूओं ने इस राजनितिक घटना करम का इस चुनाओं के हर पल पर नजर रखा और एक एक खबरों को आप लोगों ने राज की जनता से देश की जनता तक पहुँचाने का काम किया आप सभी लोगों को भी मैं देश के और राज के चोथे असम के रूप में इस कार में अपनी भूमी का निभाने के लिए बहुत बहुत आप लोगों का भी सुक्रिया आदा करूंगा कि इतने ठंड में भी इतने सुदूर ग्रामिन छेत्रों में भी जा जा करके अपने ग्राउंड रिपोर्टिंग ली और राज की जनता तक अपनी बाते पहुंचाई आज निस्षित रूप से एक नया अध्याय शुरू होगा इस राज के लिए और इस राज के लिए यह अध्याय यह वक्त जो होगा यह एक मिल का पत्थर साबित होगा और निस्षित रूप से जिस उम्मीद के साथ लोगों ने अपने मतों का परियोग किया है मैं भरोसा दिलाता हूँ कि उनकी उम्मीदे नहीं तूटेंगी चाहे वो किसी भी वर्क समुदाय के हो चाहे नौजवान हो किसान हो महिला हो बेपारी हो बुढ़े बच्चे हो किसान हो मजदूर हो या सबी आप पत्रकार मित्र भी क्यों नहीं हो क्योंकि आप की भी आप भी एक हिस्सा है लोगतंत्र के और मैं आज चुकि ये समय ऐसा आज दिन भर का बिता कि आज हमारे गड़बंदन साथी अभी हमारे साथ नहीं है और बहुत लोग एसेंबल भी हो रहे हैं और बहुत जल्द आगे की रूप रिखा के विसाय में हम लोग गड़बंदन दल मिलकर बैट कर तैय करेंगे कि आगे की रननेती आगे की कारवाई कैसी करनी है मैं ने कहा ना अभी हमारे गड़बंदन साथी हमारे साथ नहीं है यह एक चुकि आप लोग बहुत देर से यहां इंतजार कर रहे थे मैं भी परिणामों का इंतजार में था जो कि बहुत सारी पास नहीं से नहीं है देखिए अभी मैं अपनी बातें यहीं खतम करना चाहूंगा आपकी पूरी बातों को हम लोग और बाद में बिश्चिर कुरुप से कहेंगे चुकि आपके मन में भी बहुत सवाल है और हमारे मन में भी बहुत बाते हैं और चुकि अभी कारकरताओं के साथ आप लोगों देख रहें किस तरीके से यहां पर कारकरता भी आए हुए हैं और सभी लोग आप लोग भी अस्त्वेस्थ हो जाएंगे हम भी अस्त्वेस्थ हो जाएंगे इस वैसे बहुत जल्द अब समय काटने क्या है मैंने पहले भी कहा है कि थोड़ा सा आप इंतिजार केजिए अब इतने दिनों तक आपने इंतिजार किया है कल तक सभी चीज़ें बहुत असपस्ट होंगी और आप लोगों कि समझ चमलों रखेंगे चले बहुत बहुत धन्यवाद सब को दो